नमस्कार, मैं मुरली मनोहर गोस्वामी आप सभी का DIGIT CLASSES में स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। आज हम लोग अध्ययन करेंगे अष्टम वर्ग का गणित एक्सरसाइज 14.1। यह एक्सरसाइज द्विविमीय आकृति 2D का क्षेत्रफल के अंतर्गत आता है। आप लोग अंकगणित, बीजगणित, ज्यामिति पढ़े होंगे और यह अध्याय क्षेत्रमिति के अंतर्गत आता है, मेंसुरेशन के अंतर्गत आता है। इस एक्सरसाइज को शुरू करने से पहले हम लोग एक शब्द पर विचार करते हैं, द्विविमीय आकृति क्या है, 2D आकृति क्या है, इसे आप कैसे समझेंगे? कोई भी आकृति 2D है, 3D है या 1D है, यह निर्भर करता है उस आकृति के लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई पर। जैसे यदि मैं एक लाइन लेता हूं तो इस लाइन में देखें केवल लंबाई है, चौड़ाई नहीं है। आप कहेंगे सर चौड़ाई तो दिखाई दे रहा है, चौड़ाई तो है, लेकिन यहाँ पर यह चौड़ाई इतना कम है जिसे हम लोग नगण्य मानेंगे और हम केवल कहेंगे कि इस रेखा में केवल लंबाई है। और यदि किसी आकृति में केवल लंबाई हो तो वह 1D आकृति कहलाएगा। एक दूसरा आकृति हम लोग लेते हैं, जैसे एक आयत लेते हैं। आयत में क्या होता है? आयत में देखें लंबाई है और चौड़ाई है, लेकिन आयत में मोटाई नहीं होता है, तो हम लोग कहेंगे आयत 2D आकृति है, 2D आकृति है। यदि आप एक त्रिभुज लेते हैं, त्रिभुज में भी देख लें लंबाई है और चौड़ाई है, तो यह भी 2D आकृति हो गया। एक सर्कल लेते हैं, इसमें भी लंबाई है और चौड़ाई है, सर्कल में भी मोटाई नहीं होता है, इसलिए वृत्त भी, सर्कल भी 2D आकृति है। अब हम लोग एक आकृति लेते हैं घनाभ।
इस आकृति में देखें, लंबाई भी है, लंबाई भी है, चौड़ाई भी है और ऊंचाई भी है। इस आकृति में लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई तीनों है, तो हम लोग कहेंगे घनाभ थ्री डी आकृति है। वैसी आकृति जिसमें लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई तीनों हो, उसे हम लोग क्या कहेंगे? थ्री डी आकृति। आप लोगों को मैं एक बात और बतला देना चाहता हूं। एक्स अक्ष, एक्स अक्ष क्षैतिज रेखा के द्वारा हम लोग सूचित करते हैं और वाई अक्ष को उदग्र रेखा के द्वारा, खड़ी लाइन के द्वारा सूचित करते हैं। एक्स अक्ष, एक्स अक्ष और वाई अक्ष एक दूसरे के लंबवत होता है। यहाँ पर यदि आप कोण देखना चाहेंगे तो यह कोण कितना का होगा? 90 डिग्री का होगा। एक्स अक्ष, वाई अक्ष, एक अक्ष और होता है जेड अक्ष। जेड अक्ष कहाँ होता है? तो जेड अक्ष एक्स अक्ष और वाई अक्ष के परपेंडिकुलर होता है, लंबवत होता है। जैसे यदि मैं इस मार्कर को इस मूल बिंदु पर इस तरीका से रखना चाहूं तो यह जेड एक्सिस का काम करेगा, जेड अक्ष का काम करेगा। एक्स अक्ष, वाई अक्ष और यह मार्कर जिस डायरेक्शन में है इस डायरेक्शन में क्या होगा? जेड अक्ष। तो यहाँ पर देख लें, थ्री डी आकृति में हम लोग थ्री डी आकृति में एक्स अक्ष, वाई अक्ष और जेड अक्ष तीनों होता है। जबकि टू डी आकृति, जैसी यह त्रिभुज है, तो इस आकृति में केवल एक्स अक्ष और वाई अक्ष हम लोग ड्रॉ कर सकते हैं। यह एक्स अक्ष हो गया और यह वाई अक्ष हो गया। और यदि एक लाइन रहे तो इसमें हम लोग केवल एक अक्ष ड्रॉ कर सकते हैं, एक्स अक्ष। इस प्रकार आप लोग समझ गए होंगे कि थ्री डी आकृति में लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई तीनों होता है। एक्स अक्ष, वाई अक्ष और जेड अक्ष तीनों होता है। जबकि टू डी आकृति में केवल लंबाई और चौड़ाई होता है, अर्थात एक्स अक्ष और वाई अक्ष होते हैं। और वन डी आकृति में, केवल लंबाई होता है, अर्थात केवल एक्स एक्सिस होता है। अब मैं आप लोगों से एक प्रश्न पूछता हूं। यह एक बिंदु है, यह बिंदु वन डी आकृति है कि टू डी आकृति है कि थ्री डी आकृति है, बतलाएं। आप सोचने लगे कि यह बिंदु, यह पॉइंट वन डी है कि टू डी है कि थ्री डी है। देखें, पॉइंट में ना लंबाई होता है, ना चौड़ाई होता है और ना ऊंचाई होता है, इसलिए इसमें शून्य डी होते हैं। शून्य डी मतलब बिंदु में किसी भी प्रकार का डायमेंशन नहीं होता है, क्योंकि इसमें ना लंबाई होता है, ना चौड़ाई होता है, ना ऊंचाई होता है। आप लोग बहुत अच्छे ढंग से समझ गए कि कौन आकृति वन डी है, कौन आकृति टू डी है और कौन सा आकृति थ्री डी है। अब हम लोग एक्सरसाइज सॉल्व करते हैं, हल करते हैं। एक्सरसाइज चौदह दशमलव वन का क्वेश्चन नंबर वन, निम्न आकृतियों की परिमाप ज्ञात कीजिए। यहाँ पर एक आकृति दिया हुआ है और इसका परिमाप ज्ञात करना है। सबसे पहले हम लोगों को ये समझना होगा कि परिमाप का अर्थ क्या होता है। यदि हम लोगों को किसी भी आकृति का परिमाप ज्ञात करना हो, इसका मतलब यह हुआ कि उस आकृति का बॉर्डर लाइन का कुल लंबाई हम लोगों को ज्ञात करना है। जैसे इस आकृति का हम लोगों को परिमाप ज्ञात करना है, इसके लिए हम लोगों को क्या करना होगा, इसका बॉर्डर लाइन क्या है, यहाँ से लेकर यहाँ तक, और इस तरीका से यह जा रहा है और यहाँ तक, अर्थात यह लंबाई, यह लंबाई और यह जो अर्धवृत्त है ये लंबाई, तीनों लंबाई को यदि हम लोग जोड़ देते हैं तो इस आकृति का परिमाप निकल जाता है। तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, यहाँ देखें 2.8 सेमी, 2.8 सेमी क्या है, इस पॉइंट से लेकर इस पॉइंट का डिस्टेंस है, अर्थात यह व्यास हो गया, व्यास d बराबर 2.8 सेमी। इसके बाद हम लोगों को त्रिज्या निकाल लेना होगा।
त्रिज्या को हम लोग आर से सूचित करते हैं और किसी भी वृत्त की त्रिज्या व्यास का आधा होता है। तो वृत्त का त्रिज्या निकालने के लिए हम लोगों को क्या करना होगा, डी को दो से डिवाइड करना होगा। डी कितना है, 2.8 सेंटीमीटर बटा दो, दो से यह डिवाइड हो जाता है 1.4 बार में। इस प्रकार त्रिज्या हो गया 1.4 सेमी। जब त्रिज्या निकल गया तब हम लोगों को क्या निकालना होगा, इस अर्धवृत्त की परिधि, अर्धवृत्त की परिधि। वृत्त की परिधि का फॉर्मूला होता है टू पाई आर, और हम लोग को निकालना है अर्धवृत्त की परिधि। तो हम लोग क्या करेंगे, वृत्त की परिधि को दो से डिवाइड कर देंगे। टू पाई आर को दो से भाग देना होगा, that is अर्धवृत्त की परिधि बराबर फॉर्मूला हो गया पाई आर. पाई का वैल्यू क्या होता है, बाईस बटा सात होता है, इसे आप लोग याद रखेंगे। आर, आर अर्थात त्रिज्या, त्रिज्या हम लोगों ने क्या निकाला है, 1.4 सेमी, इसलिए आप इस त्रिज्या के जगह पर 1.4 सेमी बैठाएंगे और सात एकम सात और यह सात दूना चौदह कट जा रहा है। चूँकि एक अंक के बाद दशमलव है इसलिए यहाँ भी एक अंक के बाद दशमलव बैठा दें। तो बाईस गुना डेसिमल टू बराबर क्या हो गया, बाईस दूना चवालीस और एक अंक के बाद दशमलव, चार दशमलव चार सेंटीमीटर। यह अर्धवृत्त की लंबाई, अर्धवृत्त की परिधि निकल गया। अब हम लोग क्या निकालना है, दी गई आकृति का परिमाप निकालना है। तो लिखें, इसलिए दी गई आकृति का परिमाप बराबर क्या होगा। यहाँ देखें यह लंबाई कितना है टू, टू लिख दें, प्लस अर्धवृत्त की परिधि हम लोगों ने क्या निकाला है फोर पॉइंट फोर, इसे लिख दें, प्लस फिर यह लंबाई कितना है टू सेमी, इसे भी लिख दें। अब तीनों को क्या करना है, जोड़ देना है। तो दो चार छः, छः और दो आठ दशमलव चार सेंटीमीटर। तो इस आकृति का परिमाप आठ दशमलव चार सेंटीमीटर हो गया। आप लोगों के लिए एक और क्वेश्चन मैं हल करता हूं, इसे भी आप लोग देखें। इस आकृति का भी परिमाप ज्ञात करना है। इस आकृति का परिमाप ज्ञात करने के लिए हम लोगों को क्या करना होगा, इस आकृति के बाउंड्री लाइन की कुल लंबाई हम लोगों को ज्ञात करना होगा। तो बाउंड्री लाइन का कुल लंबाई ज्ञात करने के लिए यहाँ ध्यान दें, इस आकृति में यह सेवन सेंटीमीटर है, यह भी सेवन सेंटीमीटर है। इस प्रकार इस लाइन के सामने यह हो रहा है, यह भी सेवन सेंटीमीटर होगा और इसके सामने यह भी सेवन सेंटीमीटर होगा। अब यह वर्गाकार आकृति बन गया। इस आकृति का बाउंड्री लाइन निकालने के लिए यह मालूम है, यह भी मालूम है, यह लाइन भी मालूम है, यह भी मालूम है, लेकिन यह मालूम नहीं है। तो आपको सबसे पहले क्या करना होगा, इस लंबाई को ज्ञात करना होगा। इस लंबाई को ज्ञात कैसे करेंगे, यहाँ ध्यान दें, यह जो आकृति है कैसा आकृति है, यदि आप एक वृत्त को चार भागों में बांट दें तो यह जो एक हिस्सा है जिसे मैं छायांकित किया, बस केवल इतना ही आकृति यहाँ पर यह बना हुआ है। तो इस लंबाई को निकालने के लिए हमें क्या करना होगा, चूंकि यह लंबाई इस वृत्त की परिधि का एक हिस्सा है, तो वृत्त की परिधि का एक हिस्सा अर्थात एक चौथाई लंबाई निकालने के लिए हम लोगों को क्या करना होगा, वृत्त की परिधि को चार से भाग देना होगा। इस आकृति में त्रिज्या बराबर क्या हो गया, सेवन सेंटीमीटर। अब हम लोग क्या निकालेंगे, एक चौथाई वृत्त की परिधि, एक चौथाई वृत्त की परिधि। एक चौथाई वृत्त की परिधि निकालने के लिए हम लोग क्या करेंगे, वृत्त की परिधि का जो फॉर्मूला होता है टू पाई आर, इसे चार से भाग देना होगा। दो एकम दो, दो दूना चार, दैट इज पाई आर बटा दो। पाई का वैल्यू होता है बाईस बटा सात, इसे आप लोग याद रखेंगे। आर त्रिज्या, यहाँ त्रिज्या कितना है सेवन सेंटीमीटर, सेवन बैठा दें गुना नीचे यह दो है, दो को लिखना होगा। सात एकम सात, सात एकम सात कट गया, दो एकम दो, दो से बाईस, ग्यारह बारह में कट गया। इस प्रकार ग्यारह सेंटीमीटर एक चौथाई वृत्त की परिधि निकल गया। अब हम लोग क्या करेंगे, दी गई आकृति का परिमाप निकाल लेंगे। अतः दी गई आकृति का परिमाप बराबर क्या होगा, तो एक चौथाई वृत्त की परिधि क्या हम लोग निकाले हैं ग्यारह सेमी, ग्यारह प्लस इसके बाद इस लंबाई को जोड़ दें, कितना है सेवन सेंटीमीटर, सेवन सेंटीमीटर यहाँ से लेकर यहाँ तक हो गया। इसके बाद इसे जोड़ना होगा सेवन सेंटीमीटर, इसके बाद इस सेवन सेंटीमीटर को जोड़ना होगा, इसके बाद इस सेवन सेंटीमीटर को जोड़ना होगा। तो अब इसे जोड़ लें, सात सात दून चौदह, सत्य इक्कीस, सौ चौक अट्ठाईस, अट्ठाईस और ग्यारह कितना हो गया उनचालीस। इस प्रकार दी गई आकृति का परिमाप बराबर थर्टी नाइन सेंटीमीटर। मैं आशा करता हूं कि आप लोगों को आज का वीडियो बहुत पसंद आया होगा। आप सभी दोस्तों एवं छात्र छात्राओं को वीडियो देखने के लिए मेनी मेनी थैंक्स। जय हिंद।